हेलो गाइस, स्वागत है आपका इस शॉर्ट एंड सॉलिड वीडियो में। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है three point contact. तो आज हम लोग जानेंगे कि ये three point contact concept क्या है और ये कहाँ यूज़ होता है। ठीक है, तो चलिए टॉपिक पे आते हैं सीधे। तो इस जो three point contact है इसमें पॉइंट किसे कहते हैं सबसे पहले यही हम लोग जान लेते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये वह यूज़ होता है जब हम लोग हाइट पर काम करने जाते हैं। ठीक है, वो हाइट कुछ भी हो सकती है, या आप सीढ़ी पे चढ़ रहे हो, या आप दीवार पे चढ़ रहे हो, या ड्राइवर अपनी केबिन में चढ़ रहा हो। ठीक है, कोई भी हाइट जहाँ भी जो चढ़ रहा है, ठीक है, उसका three point contact का बात हो रहा है। तो वो थ्री पॉइंट क्या होगा, जैसे इंसान का दो हाथ और दो पैर होता है तो ये चार पॉइंट होता है। ठीक है, इस इसी में से जब आप हाइट पे चढ़ेंगे तो ये चार से चार में से तीन पॉइंट जो है हमेशा सरफेस पे कनेक्टेड रहना चाहिए। इसे ही हम लोग three point contact कहते हैं। ठीक है, तो थ्री पॉइंट जैसे मान लीजिए क्या हम लोग कनेक्ट करेंगे, मतलब इन चारों में से कौन सा कनेक्ट कनेक्ट करेंगे। ठीक है, ये भी क्वेश्चन उठ सकता है। तो दोस्तों चार में से कोई भी तीन, ठीक है, अगर हम लोग मिनिमम थ्री, तीन में से अगर मान लीजिए हम एक कम कर देते हैं यानी दो हो जाता है तो हम अनबैलेंस हो जाते हैं और हो सकता है हम गिर जाएं और इंजरी हो जाए। ठीक है, इसलिए हम लोग मिनिमम थ्री कॉन्टैक्ट बोलते हैं। ठीक है, एक जो एक्स्ट्रा है वो हम लोग क्या करते हैं, ऊपर चढ़ने या उतरने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। ठीक है, क्योंकि जब हम लोग ऊपर चढ़ेंगे तो हम लोग का एक पैर हवा में होगा, फिर नेक्स्ट पे रखेंगे, फिर ऊपर रखेंगे, ऐसे करके एक पैर हवा में रहता है। ठीक है, तो बट दो दोनों हाथ से हम लोग हैंडल पकड़ते हैं। ठीक है, मान लीजिए आपने दो दो पैर से दो पैर से लगातार कॉन्टैक्ट बना कर रखा है, बट एक हाथ एक ही हैंडल पकड़ा हुआ है। ठीक है, तो ये भी three point contact हो गया। कई बार लोग होते हैं अपने हाथ में सामान रखते हैं और Ladder पे चढ़ते हैं। ठीक है, तो उस केस में क्या होता है, कई बार हम लोग का थ्री से टू पॉइंट कॉन्टैक्ट हो जाता है, तो ये बहुत ही अनसेफ हो जाता है, जो कि हमें नहीं करनी चाहिए। ठीक है, तो कहीं भी हाइट पे काम करना है तो ये three point contact आप, आपका हमेशा होना चाहिए। ठीक है, जो आपको सेफ्टी प्रोवाइड करता है। अगर आप मिनिमम three point contact नहीं बनाते हैं तो आप अनसेफ हो जाते हैं, हो सकता है आप गिर जाएँ, इंजरी हो जाए। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा अगर आपको मुझसे बात करनी है या फिर कोई क्वेश्चन पूछनी है तो आप फेसबुक और इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे क्वेश्चन पूछ सकते हैं या कोई भी बात कर सकते हैं। ओके
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक बटन को ठोक देना, आपका एक लाइक हमें बहुत एनर्जी देती है। इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को प्यार से दबाकर घंटी बजा देना और अपने ग्रुप्स में शेयर कर देना। Keep watching.